इस वीडियो में हम बात करेंगे सेमीकंडक्टर्स के डिफरेंट टाइप्स पे। तो बेसिकली semiconductor होते हैं दो तरह के, एक तो intrinsic semiconductor और दूसरा extrinsic semiconductor. इन दोनों का जो बेसिक डिफरेंस है वो इसके प्योरिटी पे है, semiconductor के प्योरिटी पे है। Intrinsic semiconductor ये प्योर semiconductor होता है, या फिर कहें प्योर tetravalent एटम से बना हुआ क्रिस्टल होता है। हम आगे बात करेंगे, इस पे काफी बात करेंगे। और ये जो extrinsic type semiconductor होता है ये होता है इम्प्योर। इसके साथ impurity मिलाया जाता है तब जाके extrinsic semiconductor बनता है। Extrinsic semiconductor जो होते हैं इसका कंडक्टिविटी intrinsic semiconductor से ज्यादा होता है, तो इसका कंडक्टिविटी इससे ज्यादा होता है। और ये जो extrinsic टाइप है ये दो तरह के होते हैं, एक तो होता है n type semiconductor और दूसरा होता है p type semiconductor. और इन सारे चीजों को जो हम समझेंगे उन्हें हम समझेंगे होल्स तथा फ्री इलेक्ट्रॉन्स के कॉन्सेप्ट से। तो सबसे पहले हम बात करेंगे intrinsic semiconductor पे। उसके लिए कंसीडर करते हैं हम एक क्रिस्टल स्ट्रक्चर। तो जैसे कि हमने बात किया, semiconductor ये बनता है tetravalent एटम से। Tetravalent एटम का क्रिस्टल ही semiconductor कहलाता है। Tetravalent मतलब जिसका कि वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो अगर इलेक्ट्रॉन्स को कंसीडर करते हैं, सारे वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को, तो ये स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखेगा। तो जो एटम्स हैं ये tetravalent एटम्स हैं। किसी भी एटम को आप कंसीडर करें, मान ले इस एटम को हम कंसीडर कर रहे हैं, तो इस एटम में ये चार इलेक्ट्रॉन्स अपने हैं, ये अपने चार इलेक्ट्रॉन्स हैं। और ये क्या करता है, ये अपने आसपास के चार एटम के साथ, एक, दो, तीन और चार, चार एटम्स के साथ ये बनाता है कोवैलेंट बॉन्ड, और चारों से एक एक इलेक्ट्रॉन ये शेयर करता है। ये देखे, ये इसने इससे, ये वाला इलेक्ट्रॉन इससे, तथा ये वाला इलेक्ट्रॉन इससे, तथा ये वाला इलेक्ट्रॉन इस एटम से इस बीच वाले एटम ने शेयर किया है। और शेयर करने के बाद ये पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल मानते हुए बहुत ही स्टेबल हो जाता है। तो ये अब इसके पास देखें आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं वैलेंस शेल में, तो ये बहुत ही स्टेबल स्टेट में चला गया है। बाकी सारे एटम्स को आप देखें सारे स्टेबल स्टेट में हैं।
लेकिन जब इसे थोड़ा हीट प्रोवाइड किया जाता है ड्यू टू थर्मल एजिटेशन, होता क्या है, आर्बिट्रेरीली किसी एक इलेक्ट्रॉन को मिल जाता है बहुत एनर्जी, काफी एनर्जी, इतना एनर्जी कि वो अपने वैलेंस शेल को छोड़ के या फिर कहें Valence Band को छोड़ के वो अपने Conduction Band में चला जाता है। तो हम कह सकते हैं कि वो फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाता है। Valence Band को छोड़ के ये चला गया Conduction Band में, तो ये क्या बन गया, ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहा है यहां पर, ये बन गया फ्री इलेक्ट्रॉन। तो ये रहा फ्री इलेक्ट्रॉन जो कि करंट को कंडक्ट करने में मदद करेगा। और साथ ही साथ आप यहां देख पाएंगे यहां एक गैप बना हुआ है। देखिए, स्टेबल होने के लिए इस एटम को चाहिए आठ इलेक्ट्रॉन्स अपने वैलेंस शेल में। तो अभी देखिए इसके वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स है, एक को तो इसने खो दिया, वही फ्री इलेक्ट्रॉन बना। तो यहां पर ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। तो हम ऐसा सोच सकते हैं कि यहां एक खाली जगह है जो आगे चल के भर सकता है। तो यहां पर इस खाली जगह को कहा जाता है होल। ये दोनों होल और फ्री इलेक्ट्रॉन, इन दोनों को कहा जाता है चार्ज कैरियर्स, क्योंकि ये दोनों करंट को फ्लो करने में मदद करता है। इन्हें कहा जाता है चार्ज कैरियर्स। कैसे मदद करता है? देखिए, फ्री इलेक्ट्रॉन्स आपको तो पता ही है, वो मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है करंट को फ्लो करने में। इसी के फ्लो को हम करंट कहते हैं। और होल्स कैसे मदद करता है कि जो इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है ये उसे ट्रैप कर लेता है और बगल वाले इलेक्ट्रॉन को ये फ्री कर देता है। इसी के आसपास के रीजन से कहीं से ये फ्री हो जाता है इलेक्ट्रॉन, तो वहां बन जाता है होल, और जो इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाता है वो बन जाता है फ्री इलेक्ट्रॉन। तो करंट को फ्लो होने में होल का भी अपना पार्टिसिपेशन है, तो इसीलिए हम कहते हैं होल और फ्री इलेक्ट्रॉन्स ये दोनों करंट को फ्लो करने में मदद करता है। और यहां पर देखिए ये जो सैंपल है ये प्योर टेट्रावैलेंट एटम्स का सैंपल है, या एटम से बना हुआ क्रिस्टल का सैंपल है। सो intrinsic semiconductor हमने बात किया है, ये प्योर होता है, प्योर क्रिस्टल होता है, या हम कह सकते हैं प्योर मटेरियल होता है। और ये जो बनता है ये टेट्रावैलेंट, टेट्रावैलेंट एटम के क्रिस्टल से बनता है। कुछ एग्जाम्पल अगर आप कंसीडर करें टेट्रावैलेंट एटम का, तो जैसे कि सिलिकॉन, जैसे कि जर्मेनियम, तो ये दो एग्जांपल्स tetravalent एटम के। तो सिलिकॉन का अगर क्रिस्टल रहता है तो उसे हम intrinsic semiconductor कह सकते हैं। जर्मेनियम का अगर क्रिस्टल रहता है तो उसे भी हम intrinsic semiconductor कह सकते हैं। पर ये जो करंट को फ्लो होने देता है उसका जो अमाउंट होता है, दूसरे शब्दों में कहें इनका जो कंडक्टिविटी होता है ये काफी ज्यादा नहीं होता है। इनका कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हम उसमें impurity मिलाते हैं। कैसा impurity, आगे चल के बात करेंगे। दो तरह के इंप्योरिटीज होते हैं, एक तो impurity डालने से वो n type बन जाता है semiconductor, और दूसरे तरह का impurity डालने से वो p type semiconductor बन जाता है। पर दोनों ही केस में इसका जो कंडक्टिविटी है ये कंडक्टिविटी काफी काफी ज्यादा बढ़ जाता है। तो अभी हम बात करने वाले हैं extrinsic semiconductor पे। तो जैसे कि इससे पहले हमने बात किया है कि extrinsic semiconductor तभी बनता है जब हम किसी प्योर semiconductor में impurity मिलाते हैं। Impurity मतलब कैसा impurity? अगर हम उस semiconductor में अर्थात tetravalent एटम के क्रिस्टल में ट्राइवैलेंट अर्थात जिसका वैलेंसी तीन है या pentavalent अर्थात जिसका वैलेंसी पांच है, उस तरह का एटम मिलाते हैं तो वो बन जाता है extrinsic semiconductor. यहां इस सैंपल में देखिए, पहले वाले सैंपल में इस एटम को अगर आप देखेंगे, ये एटम एक trivalent एटम है। इसका अपना जो इलेक्ट्रॉन्स है देखिए, ये, ये और ये, ये तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं इसका अपना। सो, ये एक trivalent एटम है और इस तरह के impurity मिलाने से यहां पर क्या होता है, एक नेचुरल होल क्रिएट होता है। आप यहां ध्यान से देखें, ये जो है यहां पर ये नेचुरली एक्सेप्ट कर सकता है एक एटम को, पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। तो ये स्टेबल स्टेट में जाने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन अपने वैलेंस सेल में डिमांड करेगा, तो यहां पर एक नेचुरल होल बन गया। इसके लिए हमें इस सैंपल को थर्मली एजिटेट नहीं करना पड़ा, इसे हीट नहीं देना पड़ा। बाय डिफॉल्ट चूंकि एक के पास एक इलेक्ट्रॉन कम है बाय इट्स बेसिक नेचर, क्योंकि वो trivalent एटम है, तो एक होल अपने आप बन गया। उसी तरह से अगर हम pentavalent impurity मिलाते हैं या pentavalent एटम को मिलाते हैं प्योर semiconductor में, तो देखिए इस केस में ये जो एटम है इसके पास एक, दो, तीन, चार और पांच इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो चार इलेक्ट्रॉन्स तो शेयर कर लिए, अपने आसपास के चार एटम्स के साथ, और वो आठ इलेक्ट्रॉन वैलेंस सेल में बन गया। जो एक्स्ट्रा बचा एक इलेक्ट्रॉन है वो इतना लूजली बाउंड होता है कि वो अपने आप फ्री हो जाता है और ये बन जाता है फ्री इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर ये जो है, ये जो impurity है, ये impurity है पेंटावैलेंट एटम। सो यहां पर पेंटावैलेंट एटम मिलाया जाता है, पेंटावैलेंट एटम। और इसके कारण होता क्या है, इसके कारण नेचुरली क्रिएट होता है यहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन नेचुरली। इसके लिए थर्मल एजिटेशन की जरूरत नहीं पड़ती है। और इस केस में, इस पहले वाले केस में नेचुरली क्रिएट होता है होल। यहां मैं आपको बता दूं कि ये जो पहला सैंपल आपको दिख रहा है जिसमें कि ट्राइवेलेंट एटम एज impurity मिलाया गया है, इसे कहा जाता है P type semiconductor. P type semiconductor conductor. यहां पर याद रखने के लिए P स्टैंड्स फॉर पॉजिटिव। ये P जो है ये पॉजिटिव को इंडिकेट करता है। क्यों पॉजिटिव? क्योंकि यहां देखें एक्स्ट्रा होल है। होल मतलब वहां पर इलेक्ट्रॉन ये ले सकता है। इलेक्ट्रॉन नेगेटिव नेचर का होता है तो ये उसे ले सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है, इसीलिए मानो इसे माना जाता है पॉजिटिव टाइप semiconductor. और ये जो दूसरा सैंपल है इसे कहा जाता है N type semiconductor. N type semiconductor. N ये याद रखने के लिए ये निगेटिव टाइप semiconductor. क्यों? क्योंकि यहां एक फ्री इलेक्ट्रॉन ये एक्स्ट्रा है और इलेक्ट्रॉन का नेचर जो होता है वो नेगेटिव चार्ज वाला होता है। सो चूंकि इसके पास एक नेगेटिव चीज एक्स्ट्रा है तो इसीलिए इसे नेगेटिव टाइप semiconductor कहा जाता है। और ये जो impurity मिलाया जाता है, चाहे आप p type semiconductor बनाएं या n type semiconductor बनाएं, ये impurity बहुत ही कम मात्रा में मिलाया जाता है। ये जो मिलाया जाता है ये one is to ten to the power six इस रेशियो में मिलाया जाता है। देखिए, अगर आप p type semiconductor बना रहे हैं तो सिर्फ ट्राइवैलेंट एटम ही मिलाना होगा आपको impurity के तौर पे। अगर आप n type semiconductor बना रहे हैं तो आप सिर्फ पेंटावैलेंट एटम impurity के तौर पे मिलाएंगे। ऐसा नहीं कि impurity के तौर पे थोड़ा ट्राइवैलेंट और थोड़ा पेंटावैलेंट एटम आपने मिला दिया, नहीं। या तो आपको p टाइप बनाना होगा semiconductor को या फिर n टाइप बनाना होगा।
चाहे आप p type semiconductor बना रहे हो, चाहे आप n type semiconductor बना रहे हो, impurity जो होता है ये बहुत कम अमाउंट में मिलाया जाता है। यहां से आप समझ सकते हैं कि 10 लाख tetravalent एटम के साथ, प्योर, प्योर, uh, semiconductor के साथ आप एक इंप्योर एटम मिलाएंगे, अर्थात एक ट्राइवैलेंट या एक pentavalent एटम मिलाएंगे, तो आप समझ सकते हैं कि कितना कम impurity मिलाया जाता है। Impurity मिलाने का फायदा बहुत है। एक तो उसका कंडक्टिविटी बढ़ता है, और भी कुछ कमाल की चीजें होते हैं जिसपे कि हम आगे के वीडियोस में बात करेंगे। जैसे कि ये अगर हम n type और p type को एक साथ जोड़ दें तो जो कॉम्बिनेशन बनता है वो करंट को एक डायरेक्शन में फ्लो होने देता है, दूसरे डायरेक्शन में फ्लो होने नहीं देता है, जिसे कि हम डायोड कहते हैं। तो इन सब चीजों पे हम आगे के वीडियोस में बात करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नए मुद्दों के साथ।